नमस्कार, आप देख रहे हैं achhikhabar डॉट कॉम और मैं हूं गोपाल मिश्रा। आज मैं आपके साथ मां दुर्गा से जुड़े चार बेहद रोचक व भक्तिपूर्ण प्रेरक प्रसंगों को साझा कर रहा हूं, तो आइए देखते हैं इन्हें। पहला प्रसंग, कैसे पड़ा मां का नाम दुर्गा। पुरातन काल में दुर्गम नाम का एक अत्यंत बलशाली दैत्य हुआ करता था। उसने ब्रह्मा जी को प्रसन्न करके समस्त वेदों को अपने अधीन कर लिया, जिस कारण सारे देवगण का बल क्षीण हो गया। इस घटना के उपरांत दुर्गम ने स्वर्ग पर आक्रमण करके उसे जीत लिया और तब समस्त देवगण एकत्रित हुए और उन्होंने देवी मां भगवती का आह्वान किया और उन्हें अपनी व्यथा सुनाई। तब मां भगवती ने उन्हें दैत्य दुर्गम के प्रकोप से मुक्ति दिलाने का आश्वासन दिया। मां भगवती ने दुर्गम का अंत करने का प्रण लिया है। यह बात जब दुर्गम को पता चली तब उसने स्वर्ग लोक पर पुनः आक्रमण कर दिया और तब मां भगवती ने दैत्य दुर्गम की सेना का संहार किया और अंत में दुर्गम को भी मृत्यु लोक पहुंचा दिया। इस भीषण युद्ध में विकट दैत्य दुर्गम को पराजित करके उसका वध करने पर मां भगवती दुर्गा नाम से प्रख्यात हुई। दूसरा प्रसंग, जब मां दुर्गा ने नष्ट किया देवताओं का अभिमान। देवताओं और राक्षसों के बीच एक बार अत्यंत भीषण युद्ध हुआ। रक्त से सरोबार इस लड़ाई में अंततः देवगण विजयी हुए। जीत के मद में देवगण अभिमान और घमंड से भर गए तथा स्वयं को सर्वोत्तम मानने लगे। देवताओं के इस मिथ्या अभिमान को नष्ट करने हेतु मां दुर्गा ने तेजपुंज का रूप धारण किया और फिर देवताओं के समक्ष प्रकट हुई। तेजपुंज का विराट रूप देखकर समस्त देवतागण भयभीत हो उठे और तब सभी देवताओं के राजा इंद्र ने वरुण देव को तेजपुंज का रहस्य जानने के लिए आगे भेजा। तेजपुंज के सामने जाकर वरुण देव अपनी शक्तियों का बखान करने लगे और तेजपुंज से उसका परिचय मांगने लगे। तब तेजपुंज ने वरुण देव के सामने एक अदना सा छोटा सा तिनका रखा और कहा कि तुम वास्तव में इतने बलशाली हो जितना तुम खुद का बखान कर रहे हो, तो इस तिनके को उड़ा कर दिखाओ। वरुण देव ने एड़ी चोटी का बल लगा दिया, पर उनसे वह तिनका टस से मस नहीं हो पाया और उनका घमंड चूर चूर हो गया। अंत में वह वापस लौटे और उन्होंने वास्तविकता इंद्रदेव से कही। इंद्रदेव ने फिर अग्निदेव को भेजा। तेजपुंज ने अग्निदेव से कहा कि अपने बल और पराक्रम से इस तिनके को भस्म करके दिखाइए। अग्निदेव ने भी इस कार्य को पार लगाने में अपनी समस्त शक्ति झोंक दी, पर कुछ भी नहीं कर पाए। अंत में वह भी सिर झुकाए इंद्रदेव के पास वापस लौट गए। इस तरह एक एक करके समस्त देवता तेजपुंज की चुनौती से परास्त हुए। तब अंत में देवराज इंद्र खुद मैदान में आए, पर उन्हें भी असफलता प्राप्त हुई। अंत में समस्त देवगणों ने तेजपुंज से हार मानकर वहां उनकी आराधना करना शुरू कर दिया। तब तेजपुंज रूप में आई मां दुर्गा ने अपना वास्तविक रूप दिखाया और देवताओं को यह ज्ञान दिया कि मां शक्ति के आशीष से आप सबने दानवों को परास्त किया है। तब देवताओं ने भी अपनी गलती के लिए क्षमा मांगी और अपने मिथ्या अहंकार को त्याग दिया।
तीसरा प्रसंग, शेर कैसे बना माँ का वाहन। एक धार्मिक कथा अनुसार माँ पार्वती ने भगवान शिव को पाने के लिए कठोर तपस्या की थी। हजारों वर्षों तक चली इस कठोर तपस्या के फलस्वरूप माँ पार्वती ने शिव जी को तो पा लिया, पर तप के प्रभाव से वह खुद सांवली पड़ गईं। विनोद में एक दिन शिव जी ने माँ पार्वती को काली कह दिया। यह बात माँ पार्वती को इतनी बुरी लग गई कि उन्होंने कैलाश त्याग दिया और वन गमन किया। वन में जाकर उन्होंने घोर तपस्या की। उनकी इस कठिन तपस्या के दौरान वहां एक भूखा शेर उनका भक्षण करने के इरादे से आ चढ़ा, लेकिन तपस्या में लीन माँ पार्वती को देखकर वह शेर चमत्कारिक रूप से वहीं रुक गया और माँ पार्वती के सामने बैठ गया और उन्हें निहारता रहा। माँ पार्वती ने तो हठ ले ली थी कि जब तक वह गौरी यानी रूपवान नहीं हो जाएंगी तब तक तप करती ही रहेंगी। शेर भी भूखा प्यासा उनके सामने बरसों तक बैठा रहा। अंत में शिव जी प्रकट हुए और माँ पार्वती को गौरी होने का वरदान देकर अंतर्ध्यान हो गए। शिव जी के जाने के बाद उन्होंने देखा कि वहां एक शेर बैठा है जो उनकी ओर बड़े ध्यान से देखा जा रहा है। शेर ने एक मांसाहारी पशु होने के बावजूद मां पर हमला नहीं किया था। यह बात मां पार्वती को आश्चर्यजनक लगी। फिर उन्हें अपनी दिव्य शक्ति से यह भास हुआ कि वह शेर तो तपस्या के दौरान भी उनके साथ वहीं पर बैठा था, और तब मां पार्वती ने उस शेर को आशीष देकर अपना वाहन बना लिया। चौथा प्रसंग, रामायण से जुड़ी मां दुर्गा की कथा। भगवान राम जब अपनी पत्नी सीता और भाई लक्ष्मण के साथ वनवास काट रहे थे, तब लंका नगरी के राक्षस राजा रावण ने देवी सीता को छल से हरण किया था और उन्हें बंदी बनाकर जबरन समुद्र पार लंका नगरी ले गया था। मां सीता को मुक्त कराने श्री राम, लक्ष्मण, हनुमान, जामवान, विभीषण और अपने मित्र सुग्रीव तथा उसकी सेना सहित समुद्र तट पर पहुंचे थे, ताकि समुद्र पार करके रावण से युद्ध करके देवी सीता को मुक्त कराया जा सके। उस महान कल्याणकारी युद्ध पर जाने से पहले श्री राम ने समुद्र पर नौ दिन तक मां दुर्गा की पूजा की थी और उनसे विजय प्राप्ति के लिए आशीष लेकर दसवें दिन युद्ध के लिए प्रस्थान किया था। दुर्गा माता के आशीर्वाद से श्री राम ने रावण को परास्त कर यमलोक भेज दिया और देवी सीता को लंका से बंधन मुक्त कराया। तो मित्रों, ये थे माँ दुर्गा से जुड़े बेहद भक्तिपूर्ण प्रेरक प्रसंग। निवेदन है कि आप इन प्रसंगों को आगे भी शेयर करें और ऐसे ही किस्से, कहानियों और प्रसंगों को सुनने के लिए हमारे चैनल achhikhabar डॉट कॉम को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।